उपराष्ट्रपति कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में अधिकतम छह महीने की अवधि तक कार्य कर सकता है। इस अवधि में नए राष्ट्रपति का चुनाव आवश्यक है। जब वह कार्यवाहक राष्ट्रपति होगा तो वह इस दौरान राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य नहीं कर सकता। ध्यान देने वाली बात यह है कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित विवादों का अंतिम निपटारा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा होता है। निर्वाचक मंडल अपूर्ण होने की स्थिति में इसके चुनाव को चुनौती नहीं दी जा सकती। और अब एक नज़र भारत के उपराष्ट्रपति और उनके कार्यकाल पर। भारत के पहले उपराष्ट्रपति बनने का गौरव प्राप्त हुआ डॉक्टर एस राधाकृष्णन को, जो उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ बासठ तक इस पद पर रहे। उनका पहला कार्यकाल उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सत्तावन तक रहा, वहीं दूसरा कार्यकाल उन्नीस सौ सत्तावन से बासठ तक रहा। जाकिर हुसैन भारत के दूसरे उपराष्ट्रपति बने, जो उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक इस पद पर रहे। वी वी गिरी भारत के तीसरे उपराष्ट्रपति बने, ये उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ उनहत्तर तक इस पद पर रहे। गोपाल स्वरूप पाठक भारत के चौथे उपराष्ट्रपति बने और उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर तक इस पद पर रहे। बी डी जत्ती भारत के पांचवें उपराष्ट्रपति बने और ये उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ उन्यासी तक इस पद पर रहे। उन्नीस सौ उन्यासी से उन्नीस सौ चौरासी तक न्यायमूर्ति हिदायतुल्ला भारत के छठे उपराष्ट्रपति के रूप में कार्य किए। आर वेंकटरमन भारत के सातवें उपराष्ट्रपति बने और इस पद पर उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ सत्तासी तक रहे। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा भारत के आठवें उपराष्ट्रपति बने और उन्नीस सौ सत्तासी से उन्नीस सौ बानवे तक इस पद पर रहे। उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे तक भारत के नवे राष्ट्रपति के रूप में काम किया के आर नारायणन ने। कृष्णकांत भारत के दसवें उपराष्ट्रपति बने और उनका ये कार्यकाल उन्नीस सौ सत्तानवे से 2002 तक रहा। भैरव सिंह शेखावत भारत के ग्यारहवें उपराष्ट्रपति बने और 2002 से 2007 तक इस पद पर बने रहे। भारत के बारहवें उपराष्ट्रपति के रूप में हामिद अंसारी ने कार्य किया और उनका ये कार्यकाल 2007 से 2017 तक रहा। उनका पहला कार्यकाल 2007 से 2012 तक और दूसरा कार्यकाल 2012 से 2017 तक रहा। उपराष्ट्रपति के रूप में काम करने वाले वेंकैया नायडू भारत के तेरहवें उपराष्ट्रपति हैं, जो 11 अगस्त 2017 से अब तक भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में अपनी सेवाएं दे रहे हैं।